Hello friends, the taste of India में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बनाने जा रहे हैं। जी बिल्कुल, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही शानदार सी idli. आज जो ये idli बनने जा रही है, इसे आप लंच में खा सकते हैं, चाहे तो डिनर में भी खा सकते हैं, चाहे तो आप बच्चों को बना के इसे टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, शानदार सी बनने वाली है और इसमें बहुत ही सारी मैंने वेजीज भी डाली है। तो आपको अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके घर में ये सबको पसंद आने वाली है। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको यमी यमी से खाने की रोज़ रोज़ वीडियो मिल सके। तो चलिए बनाते हैं। बनाने के लिए एक बड़ा सा बाउल लिया है, उसमें डाली है एक छोटा बाउल udad daal, बिना छिलके वाली डाली है, एक बाउल डाल दी है। फिर मैंने इसी के साथ एक बाउल चावल डाले हैं। चावल आप बारीक वाले, मोटे वाले जो आपके पास हो वो ले सकते हैं। तो एक बाउल ही मैंने इसके अंदर चावल डाल दिए हैं। और फिर मैंने इसके अंदर डाले हैं दो बाउल पोहे। आप पोहे की क्वांटिटी कम ज़्यादा रख सकते हैं, तो मैंने दो बाउल इसके अंदर डाल दिए हैं पोहे। थोड़ा सा मुझे कम लगा था तो एक बाउल और डाल दिया है, क्योंकि मुझे पोहे इसमें बहुत ज़्यादा पसंद है। फिर हमें डालना है इसके अंदर पानी, तो दो ग्लास पानी डाल के एक बार हम अच्छे से इसे वॉश कर लेंगे ताकि पोहे वगैरह में हल्का सा कचरा जो होता है वो निकल जाए, डस्टिंग वगैरह निकल जाए। अच्छे से धो लिया है, आप देख सकते हैं। इसी के साथ एक गिलास पानी डाल के हमें अच्छे से इसे भीगने के लिए छोड़ देना है। तो मैं इसे पाँच घंटे भीगने के लिए ऐसे ही रख रही हूँ। पाँच घंटे बाद मैंने इसे चेक कर लिया है, बहुत ही अच्छे से फूल चुके हैं सभी और अच्छे से भीग भी चुके हैं। अच्छे से जब ये भीग जाए तो हमें लेना है एक मिक्सर जार। मिक्सर जार के अंदर सभी को अच्छे से डाल देना है। पानी हम इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी ये भीग चुके हैं और पानी इसमें है हल्का सा। अगर आपको हल्का गाढ़ा लगे तो आप इसमें पानी ऐड कीजिएगा, वरना वैसे नहीं कीजिएगा। फिर काली मिर्च पाउडर डाला है एक छोटा चम्मच। लाल मिर्च अगर आपको पसंद हो तो इसे स्टेज पर डाल सकते हैं, वैसे मैंने नहीं डाली है। फिर मैंने इसमें डाला है काला नमक, वाइट नमक आधा आधा छोटा चम्मच। अच्छे से इसे ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल फाइन पेस्ट बन चुका है। अब इसे हम डाल देंगे एक बड़े से बाउल में और इसे ओवरनाइट हम ऐसे ही छोड़ देंगे। आप चाहे तो चार घंटे में इसे बना सकते हैं, मैंने ओवरनाइट छोड़ दिया है ताकि अच्छे से फूल जाए। तो बहुत ही अच्छे से ये फूल चुका है। अब इसमें वेजीज डालेंगे तो बारीक कटी प्याज, बारीक कटी लाल वाली मिर्च, बारीक कटी हरी मिर्च डाली है। जो आपको वेजीज पसंद हो जो डाल सकते हैं। बारीक कटे टमाटर डाले हैं और मैंने इसमें गाजर डाली है बारीक काट के। अच्छे से सभी को कर लेंगे मिक्स। तो बहुत ही रंग बिरंगा सा अभी से दिख रहा है, बहुत ही शानदार बनने वाला है। अच्छे से एक बार फेंट लेंगे। अब इसे हल्का सा साइड में रख देते हैं और फिर थोड़ी सी तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए हम idli का सांचा लेंगे, idli का कुकर जिसे हम बोलते हैं, उस पर अच्छे से ऑयल लगा के इन प्लेटों को ग्रीस कर देंगे। फिर जो बैटर हमने बनाया है उसके अंदर डालेंगे इनो का एक पाउच। वैसे तो ये फूल चुका है, आप चाहे तो रहने दें, आप चाहे तो डालें, मैंने डाल दिया है। हल्का सा पानी डाल के फिर से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें और खमीर बन जाए। अच्छे से मिक्स कर लिया है और फिर जो प्लेटें हमने तैयार की है उसके अंदर हम एक एक चम्मच या डेढ़ डेढ़ चम्मच डाल देंगे। अच्छे से इसे प्लेटों को तैयार कर लेंगे और ये जो सारा बैटर इसमें डाल के अच्छे से टैप करेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। बहुत ही फूला हुआ सा दिख रहा है। सारी प्लेटों को मैंने तैयार कर लिया है और idli के कुकर को पानी डाल के पहले से स्टीम कर लिया था। अब अच्छे से सभी को रख के इस तरह से ढक्कन लगा के हमें पकाना है। अब फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे कढ़ाई के अंदर भी स्टीम कर सकते हैं, कटोरियों में डाल के भी बना सकते हैं। अच्छे से ये बन चुकी है, बाहर निकाल के मैंने ठंडी भी कर ली थी तो अच्छे से फूल के शानदार से ये बन के तैयार है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब आप चाहे तो इसे चटनी के साथ खा सकते हैं, चाहे तो सांभर के साथ खा सकते हैं। मुझे ये पर्सनली ये चटनी के साथ बहुत पसंद है तो मैंने लाल वाली चटनी इसके साथ रख ली है। बहुत ही शानदार सी ये idli बन के तैयार है। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएँ। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you so much friends.